हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का जीके ट्रैक यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो मैं आपके लिए 25 इंपोर्टेंट कोस्टन लेका आया हूँ तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा और अगर आप हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें साथ ही उसके साइड में बेल आइकन को जो दबा दें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को देख सकें तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं आज का पहला कोस्टन है निम्न में से किसने भारत के प्रधान मंतरी के रूप में सबसे अधिक समय तक कारे किया है देखिए जितने भी कोस्टन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेका आया हूँ अगर आपको उन में से किसी का भी आंसर पता है और ये लगातार दो बार प्रधान मंतरी बने है आपको ध्यान लगना है और अगर हम बात करें सबसे कम कारेकाल की तो आपको ध्यान लगना है सबसे कम कारेकाल अटल बिहारी बाचपई जी का रहा है तो आपको ये सभी ध्यान लगना है next question देखते है question number 2 है पुसकर मेला कहां आयोजित किया जाता है right answer option D हो जाएगा राजिस्थान आपको ध्यान दगना है यह जो पुसकर मेला है राजिस्थान में लगता है और यह पृतियेक बर्स कार्तिक पूर्णिमा को लगता है और यहाँ पर हजारों लोग आते हैं और पुसकर जील में आकर इस्थान करते हैं तो आपको ध्यान दगना है यहाँ पर यह जो पुसकर मिल लगता है यहाँ पर कौन सी जील है पुसकर जील है आपको ध्यान दगना है next question देखते है नूर जहां किस मुगल समराट की पतनी थी राइट आन्सर ऑप्सन सी हो जाएगा जहांगीर आपको ध्याँ नखना है जहांगीर की पतनी थी कोस्ट नमर् चार है पिलासी का युद्द किस बर्स लड़ा गया था राइट आंसर ओप्शन C हो जाएगा 1757 ECB को आपको ध्यान नखना है ये कॉस्टन कई बार एक्जाम में पूछा जाता है तो मैं आपको इसके बारे में ओवर पॉइंट बतायता हूँ देखे ये युद्ध बंगाल के नवाप सराजुदोला और अंग्रेजों के बीच रड़ा गया था इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेत्रत्म रावर्ट के लाइबनी किया था आपको ध्यानक नहीं और देखे बंगाल का नवाब सराजुदोला इस युद्ध में हार गया था क्योंकि इसकी जो हार का कारण था इसका सेना पती था मिरजाफर उसने सराजुदोला को धोका दिया था क्योंकि बहा अंग्रेजों से मिल गया था अंग्रेजों ने इसे लाल Question no.5 राष्ट्य मानवादिकार आयोक का मुख्याले कहां इस्तित है? Right answer option D हो जाएगा दिल्ली आपको ध्यान रखना है इसका मुख्याले दिल्ली में स्तित है और अगर हम बात करें, बर्तमान में इसके अध्यक्स की तो आपको ध्यान रखना है, इसके अध्यक्स इस समय पर HL दत्तू है आप इसे चेक कर लिजिए, सायद आप किसी और समय पर इस बीडियो को देख रहे हो तो उस समय में इसके अध्यक्स चेंज हुँ जाएं मायोपिया आंखो का दोस है इसी क्या कहा जाता है राइट आंसर ओप्सन बी हो जाएगा निकट द्रश्टी दोस मैं आपको पहले भी इस कोस्टन के बारे में बता चुका हूँ आपको ध्यान रखना है निकट द्रश्टी दोस को मायोपिया भी बोला जाता है कोस्टन नमबर आठ है भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है राइट आंसर ओप्सन बी हो जाएगा रैड किलिप रेखा आपको ध्यान रखना है दिखे इस रेखा का निर्दारण 1947 में सर सायरिल रैड किलिप के द्वारा किया गया था इसलिए इसका नाम रैड किलिप रेखा रखा गया था और अगर हम बात करें डूरंड रेखा की ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है आपको ध्यान रखना है और जो मेक मोहन रेखा है ये भारत और चीन के बीच है तो आपको ये तीनों ध्यान रख नहीं है, कई बार एक्जाम में पूछ लिया आती है भारते सम्मिधान के किस अनुच्छेद में धन विधहक को परिवासित किया गया है Right answer option B हो जाएगा, अनुच्छेद 110 आपको ध्यान लख नहीं है, धन विधहक को अनुच्छेद 110 में रखा गया है और अगर हम बात करें बित्त विधहक की, तो बित्त विधहक को अनुच्छेद 117 में रखा गया है तो आपको दोनों ध्यान लख नहीं है, next question देखते है question number 10 है, vitamin B3 की कमी से कौन सा रोग होता है right answer option B हो जाएगा, पिलागरा रोग, आपको ध्यान लखना है और इसका रसाइनिक नाम निकोटीनी कमल होता है, आपको ये भी ध्यान लखना है और देखे, जितने भी vitamin है, उनके रसाइनिक नाम और उनकी कमी से होने वाले रोग अगर आपको देखने हैं, तो मैं इस वीडियो की description में निके लिंक देदूँगा, आप बहाँ से उस वीडियो को देख सकते हैं ये vitamin का जो topic है, काफी मेरत तो पूने क्योंकि एक्जाम में question यहाँ से देखने को मिलते हैं तो आप उस वीडियो को जरूर देखेगा, चलिए next question देखते हैं बिस्व की सबसे लंबी परवत स्रियंडी कौन सी है? right answer option C हो जाएगा, and D is परवत स्रियंडी ये बिस्व की सबसे लंबी परवत स्रंकला है, आपको द्यान रखना है और दिखे, इसकी जो लंबाई है लगभग, 7000 km इस स्रियंडी की परवत स्रियंडी की लंबाई है और दिखे, इस परवत स्रंकला में एक मरुस्थल भी इस्तित है, जिसका नाम आटकामा मरुस्थल है ये चिली देश में पढ़ता है, और दिखे, आपको यहां से एक पोईंट और द्यान रखना है इस परवत स्रियंडी से एक नदी निकलती है, जिसका नाम अमेजन नदी है तो आपको यह सभी पोईंट द्यान रखने है नेश्ट कोस्टन देखते है कोस्टन नमबर 12 है संतोष ट्राफिक किस खेल से सम्मंदित है राइट आंसर ओप्सन D हो जाएगा फुट बोल, आप सभी को पता हुआ काफी हसान कोस्टन है और देखे फुट बोल में कितने खिलाडी होते हैं 11 खिलाडी होते हैं, आप सभी को पता भी होगा नेश्ट कोस्टन देखते है हिर्दय की बिमारी को किसके द्वारा पहचाना जाता है राइट आंसर ओप्सन A हो जाएगा ECG इसका पूरा नाम इलेक्ट्रो कार्डियो ग्राम होता है आपको ध्यान लगने है इसका प्रियोग हिर्दय की बिमारी को पहचानने के लिए किया जाता है Next question देखते हैं मस्तिस्क की बिमारी को किसके द्वारा पहचाना जाता है सही answer option C हो जाएगा E.E.G इसका पुरा नाम इलेक्ट्रो इंसे फिलोग्राम होता है आपको ध्यान लगना है ये मस्तिस्क की बिमारी को पहचानने के लिए काम में लाया जाता है Next question देखते है किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतराष्टे सीमा लगी हुई है सही answer option D हो जाएगा बांगला देश आपको ध्यान लगना है बांगला देश देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतराष्टे सीमा लगी हुई है इसके लंबाई लगवग 4096 किलो मीटर है आपको ध्यान रखना है और अगर हम बात करें सबसे कम सीमा की किस देश के साथ है तो आपको ध्यान रखना है अफगानिस्तान इसके लंबाई लगभग 106 किलो मीटर है आपको ये भी ध्यान लखना है next question देखते है question number 16 है पाक जल संदी किन दो देशों के बीच है सही answer option C हो जाएगा भारत और स्री लंका देखे कुछ लोग इसका answer गलत लगा देते हैं भारत और पाकिस्तान लगा देते हैं यहाँ पर पाक जल संदी देखकर लेकिन आपको ध्यान लखना है भारत और स्री लंका के बीच है और देखे कि आपको यहाँ से एक point और ध्यान लखना है अगर आपसे exam में यहाँ पर पाक जल संदी ना दे कर पाक जल डमरू मध्य दे दे तो आपको इसमें कन्फ्यूज नहीं होना है क्योंकि जल संदी को ही जल डमरू मध्य कहा जाता है चलिए next question देखते हैं Question number यहाँ पर 18 है यहाँ पर लिखने में mistake होगा है यहाँ पर 17 होता पनामा नहर निमलखित में से किन दो महासागरों को जोडती है Right answer option A हो जाएगा पिरसांत महासागर तथा अंद महासागर आपको द्यान दकना है पनामा नहर इन दो महासागरों को आपस में जोडती है और देखे आपको यहां से एक point और द्यान रखना है जो अंद महासागर है इसे अटलांटिक महासागर कहा जाता है तो आपको इसमें confuse नहीं होना है कि आपको एकजाम में अटलांटिक महासागर दे दे और यहां पर अंद महासागर है तो आपको दोनों द्यान रखने दोनों कौन सा है तो आपको ध्यान रखना है इंडोनेशिया ये बिस्व का सबसे बड़ा दीव समू है तो आपको ये दोनों ध्यान रखना है next question देखते है question number 20 है बिस्व का सबसे बड़ा कोफी उतपादक देश कौन सा है सही answer option D हो जाएगा बिराज जील ये बिस्व का सबसे बड़ा कोफी उतपादक देश है आपको ध्यान रखना है चलिए अगला question देखते है अंतराश्टे तिथी किस महासागर के बीच से होकर गुजरती है सही answer option D हो जाएगा प्रसांत महासागर प्रसांत महासागर से होकर गुजरती है अंतराश्टे तिथी रेखा देखे 180 देशांतर कालफनिक रेखा को ही अंतराश्टे तिथी रेखा कहा जाता है आपको ये द्यान रखना है अगला question देखते है कालाहारी मरुस्थल किस देश में इस्थित है प्रसांतर कालाहारी मरुस्थल अगला question देखते है ब्रिक्स में जुलने वाला पांच बादेश कोन सा है राइट आप्सर ओप्सन सी हो जाएगा दच्छिन अफरीका आपको द्यान रखना है ये पांच बादेश था ब्रिक्स में जुलने वाला देखे इससे पहले बिरिक्स बिरिक्स के नाम से जाना जाता था यानि कि इसमें चार देश सामिल थे जब पांच बादेश जुला दच्छिन अफरीका तो पांच देश हो गए तो आपको द्यान रखना है इसमें पांच देश कोन से है यहाँ पर B से है ब्राजील, आर्ट से है रसिया यानि की रूस और यहाँ पर I से है इंडिया C से है चाइना और S से है यहाँ पर पांच बदेश, दच्छिन अफरीका तो आपको यह पांच यह ध्यान रखने है और दीखे, 2018 में इसका दसवर सम्मेलन हुआ है दच्छिन अफरीका के जोहांस बर्ग में आपको द्यान रखना है, next question देखते है Question number 24 है प्रत्वी के सबसे आंत्रिक परत को क्या कहा जाता है Right answer option B हो जाएगा Core, यानि की प्रत्वी की सबसे आंत्रिक, यानि की सबसे नीचे की जो परत होती है उसे Core कहा जाता है और देखे, आपको द्यान रखना है जो प्रत्वी की Crust परत होती है ये सबसे उपरी परत होती है और जो mental होती है, ये मद्ध्य वर्ति यानि की बीच की परत होती है तो आपको तीनों द्यान रखना है Crust सबसे उपरी और मद्ध्य की जो परत होती है, मेंटल होती है वो सबसे नीचे की परत को कोर कहा जाता है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हुआ अगर आपको वीडियो अच्छा लगो तो वीडियो को लाइक जरू करना और वीडियो को जाद जाद सेयर करना ताकि हम आपके लिए आगे भी वीडियो ला सकें तो चली मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कूँ झाल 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 तक के на सके लिए भीडियो अच्छार सकाया हुआ